तो गाइज हम आचुके है आई टी से सुनार में क्योंकि यहां पे है कोलकता का वान आफ दे पैंस्ट रेस्टराल जिसका नाम है पैन एशियन तो चलिये चलते हैं अंदर तो यहां आप देख सकते हैं पॉपर सिटिंग एरेंचमेंट है और शेफ बिलकुन आपके सामने जो भी मेन्यू आप चूज करेंगे वह यहां पर लाइफ और फ्रेश प्रिपेर करके देंगे आपको तो मेन्यू कुछ इस तरह से है और हमने यहां से सकूरा चूज किया तो इस मेन्यू में सबसे पहले आता है यह वाफू सैलर जिसमें है और गैनिक ग्रीन्स चरी टमैटोस और सेसमी सीड्स जिसको ड्रेसिंग किया गया है वासाबी सोया सॉस से एंड ट्रस्ट मी गाइस इ आप देख सकते हैं कितने सुंदर से इसका प्लेटिंग किया गया है लुक अधिस इस अ मास्टर पीस तो चलिए काईस हम अभी से ट्राइ करते हैं थोड़ी से सॉस में डिप करके और यहां पर हमारे शेफ सेमन प्रिपर करें है हमारे लिए और लुक अधिस टेक्नीग गाईस इस वर्ड़ी तो वाज जब खाना आपके सामने प्रिपेर हो रहा हो और आप खाने के लिए वेट कर रहे हैं तो यहां पर प्लेटिंग हो गया है एंद लुक्स अमेजिंग बहुत ही सुन्दर लग रहा है यह देखने में and I cannot wait to try तो चलिए करते हैं से try and it's amazing the salmon just melts in your mouth very tasty और यह जो सोस है वो तो कुछ अलगी है बहुत tasty और यहां पर शेफ हमारे जो नेक्स्ट दिश है वो प्रिपेर करने में लग गये है जो की है जंबो प्राउंस विद पॉक्शोई and red onion तो हम यहां पर यह नजारा enjoy करके खाना खा रहे है तक तक यह प्रिपेर भी हो जाएगा अजह यह जो प्रिपड़ आएगा तो यहां पर अभी हमारा प्राउंस रेडी है और प्लेटिंग शुरू हो गया है I honestly don't really like प्राउंस बट जिस तरह से शेफ ने प्रिपेर किया था it looked very beautiful और प्राउंस भी बहुत अच्छा रहा था and I definitely had to try it and once again after tasting it was amazing just like every other dish here it was very tasty and very creamy तो अभी जो हमारा नेक्स मनु है वो अभी प्रिपेर हो रहा है जो कि है पर्क तंडर लाइन with assorted mushrooms and I just love pork or mushrooms भी मुझे बहुत जादा पसंद है and I am so excited to try this dish honestly the best thing about this restaurant is waiting for your food अगर आप किसी नर्मल से रेस्टरान पे जाओगे तो आपको बहुत इरिटेट हो सकते हैं आप फूद के लिए वेट करने के लिए especially जब आप बहुत जादा भूख ही हो लेकिन यहाँ पर आपके सामने खाना प्रिपेर होता है और आप देख सकते हैं शेफ के टेक्नीक्स और लाप किस तर से बनाते हैं and it's so exciting और यहाँ पे अभी हमारा खाना रड़ी है and not to my surprise it was amazing very delicious and I just couldn't stop eating मैंने पुरा प्लेट साफ कर दिया तो next menu में हमारे पास दो ओप्शन्स थे डिलक्स गार्लिक एक फ्राइज और वेजटेबल नूदल्स तो इन दोनों में से हमें चूस करना था और हमने चूस के यह एक फ्राइज और यह देखने में काफी अच्छा लग रहा है लेकिन खाने में यह like in comparison to other dishes थोड़ा नीचे है और यह है Miso Shiro Soup जो की काफी रिफ्रेशिंग था आफ्टर एवी मिल एंड वस लाइट बहुत अच्छा लागा मुझे और यहां पर है last but not the least dessert जो की है वैनिला आइस क्रीम और डेट पैनकेक आइस क्रीम बहुत ही सॉफ्ट और क्रीमी था और जो पैनकेक था वो बहुत ही क्रंची था अंदर जो डेट के फिलिंग से वो भी बहुत ही टेस्टी था तो यह था अच्का वीडियो गाइस कैसा लगा आपको अगर अच्छा लगा तो प्लीज डोंट फोर्गे तो लाइक शेर और सब्सक्राइब और थैंक यू पर वाचिंग